सो व्हाट्सअप गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को कुछ इस टाइप की फ़ोटो एडिट करना सिखाने वाले हैं और इस फोटो को हम लोग बिल्कुल फोर स्टेप में एडिट करने वाले हैं। तो अगर इन चारों स्टेप को आप फॉलो करते हैं तो आपकी भी फ़ोटो कुछ इस टाइप से बन के आ जाएगी। तो चलिए इस वीडियो को हम लोग शुरू कर लेते हैं। सो गाइस, सबसे पहले आपको अपनी स्नैपसीड ऐप को ओपन कर लेना होगा। Then guys open कर लेने के बाद आप लोगों के सामने कुछ इस टाइप के इंटरफेस देखने को मिल जाएगी। तो सबसे पहले इस प्लस वाली आइकन पे क्लिक कर लेते हैं हम लोग। और जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ से आपकी गैलरी जो है ओपन हो जाएगी। तो सिंपल से आपको जिस फोटो को एडिट करना होगा उसे सेलेक्ट कर लेंगे। तो गाइज मैं इस वाली फ़ोटो को एडिट करने वाला हूँ, तो मैं इस वाली फ़ोटो को अपनी स्नैपसीड ऐप में ओपन कर लिया हूँ। Then guys open कर लेने के बाद साइड में आपको एक पेंसिल वाला आइकन मिल जाएगा, यानी टूल्स वाला ऑप्शंस। तो इस टूल्स वाले ऑप्शंस पे हम लोग क्लिक कर देते हैं और क्लिक कर लेने के बाद आपको ऊपर साइड में कोने में एक ट्यून इमेज का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर हम लोग क्लिक कर देंगे। और क्लिक कर लेने के बाद इसकी ब्राइटनेस को हम लोग थोड़ा सा इंक्रीज कर लेते हैं, यानी कि ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी कर लेंगे। और ये सेटिंग आप लोग अपनी फ़ोटो के अकॉर्डिंग कीजिएगा। और यहाँ से इसकी कॉन्ट्रास्ट को भी हम लोग इंक्रीज कर लेते हैं और सैचुरेशन को भी हम लोग थोड़ा सा इंक्रीज कर लेते हैं प्लस टेन। और इसकी अम्बाइंस को हम भी इंक्रीज कर लेते हैं, ट्वेंटी कर लेंगे प्लस ट्वेंटी। और इसकी हाईलाइट को हम लोग डिक्रीज रखेंगे गाइज, फोर्टी कर देंगे माइनस फोर्टी। और इसकी शैडो को हम लोग ऐसे इंक्रीज करेंगे, सो शैडो को हम लोग साठ कर लेंगे प्लस साठ। और सो गाइज आप भी ये सेटिंग कर लेने के बाद सिंपल से यहाँ से राइट वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देना होगा। और जैसे ही आप राइट पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपकी पूरी फ़ोटो में आप लोग भी यहाँ से आफ्टर बिफोर भी देख सकते हैं। और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, अपनी फेस को वाइट करेंगे। और फेस को वाइट करना बहुत ज़्यादा सिंपल है, उसके लिए इस पेंसिल पर क्लिक कर देंगे। और यहाँ पे आप लोगों के सामने एक सिलेक्ट टू का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस सिलेक्ट टू वाले ऑप्शंस पे हम लोग क्लिक करेंगे। और आपको जहाँ पे यहाँ पे वाइट करना आपकी फेस, वहाँ पे कुछ इस टाइप से आपको सिलेक्ट करना होगा और पंच करके छोटा कर लेंगे। और आप लोगों को सिंपल से ऐसे नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद इसकी सैचुरेशन को हम लोग डिक्रीज करेंगे और ऐसे ऊपर आके इसकी ब्राइटनेस को हम लोग इंक्रीज करेंगे। सो गाइस जैसे ही आप ये सेटिंग रखेंगे ना तो आपके फेस पे जो है वाइट वन आ जाएगी, यानी कि आपकी फ़ोटो जो है ऑयली टाइप में हो जाएगी। तो इसके बाद नीचे साइड में इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके अपने हैंड पे भी हम लोग लगा के कुछ इसी टाइप से ब्राइटनेस को इंक्रीज कर लेंगे और सैचुरेशन को ऐसे डिक्रीज करेंगे और हम लोग का जो है हैंड भी वाइट हो जाएगा। तो फटाफट से मैं ऐसे कर लेता हूँ। सो गाइस ऐसे कर लेने के बाद सिंपल से आपको राइट क्लिक कर देना होगा और जैसे ही आप राइट क्लिक करेंगे आपकी पूरी फ़ोटो कुछ इस टाइप से हो जाएगी। तो इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इस पेंसिल वाले पे फिर से हम लोग क्लिक करेंगे और आप लोगों को इस बार सिंपल से ऐसे नीचे आना होगा। और एकदम नीचे आने के बाद आप लोगों के सामने यहाँ पे डबल एक्सपोजर के ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा और क्लिक कर लेने के बाद इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और आप लोगों को ऐसे नीचे जाना होगा।
और मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बैकग्राउंड का लिंक दे दिया है, वहाँ से जाके आप इस बैकग्राउंड को डाउनलोड कर लीजिएगा। तो मैंने इस बैकग्राउंड को यहाँ से ले लूँगा और लेने के बाद इसकी ओपेसिटी वाले आइकन पर क्लिक करके और इसकी ओपेसिटी को हम लोग हंड्रेड कर देंगे और यहाँ से हम लोग राइट क्लिक कर देंगे। और राइट क्लिक करते ही आपकी पूरी फ़ोटो कुछ इस टाइप से दिखने लगेगी। तो ऊपर साइड में इस क्रॉस तीर के आइकन पे क्लिक करेंगे, व्यू एडिट पे क्लिक करके डबल एक्सपोजर पे क्लिक करके यहाँ से हम लोग ब्रश को ले लेंगे। और ब्रश को लेने के बाद आपकी साइज़ यहाँ से हंड्रेड हो जाएगी। तो आपको अपनी फ़ोटो को ऐसे जूम करना होगा और जूम कर लेने के बाद आपको अपनी बॉडी के साइड साइड से कुछ इस टाइप से इसे ड्रॉ करना होगा, जैसे कि मैं ड्रॉ कर रहा हूँ। तो मैं फटाफट से ऐसे ड्रॉ कर लेता हूँ, नहीं तो मैं ज़्यादा वीडियो ये वाली लंबी हो जाएगी। सो गाइज आपको भी ऐसे बैकग्राउंड को इरेज कर देने के बाद सिंपल से आपको राइट क्लिक कर देना होगा और यहाँ से आप लोगों को बैक हो जाना होगा। और बैक हो जाने के बाद आपकी पूरी फ़ोटो कुछ इस टाइप से दिखने लगेगी। तो इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इस पेंसिल पे क्लिक कर देंगे और आप लोगों के सामने यहाँ पे एक पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर हम लोग क्लिक कर लेते हैं। और क्लिक कर लेने के बाद आपको यहाँ से एक स्मूथ टू का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इसे सेलेक्ट कर लेने के बाद इसके पहले नंबर को हम लोग ऐसे थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे, प्लस टेन कर लेंगे। और यहाँ से इसकी सेकंड नंबर को हम लोग फुल्ली हंड्रेड टेन कर लेंगे, सॉरी गाइस हंड्रेड कर देंगे। और इसके बाद यहाँ से राइट क्लिक कर देंगे। और सो गाइस जैसे ही आप राइट क्लिक करेंगे ना तो आपकी पूरी फ़ोटो कुछ इस टाइप से दिखने लगेगी। और फोटो को सेव करने के लिए इस तीर वाले आइकन पर क्लिक करके सिंपल से यहाँ से एक्सपोर्ट क्लिक कर देंगे और हम लोग की ये वाली फ़ोटो गैलरी में सेव हो जाएगी।